हेलो एवरीवन, तो मेरे चैनल terrace gardening work में आप सभी का स्वागत है। और आज के टॉपिक में हम देखेंगे कि इस drum में मैंने जो छः महीने पहले जितनी पत्तियां डाली थी और उसके बाद मैंने जो मिट्टी डाली थी उसका क्या result आया है, किस तरह से ये नीचे वाली पत्तियां डिकम्पोज हुई है, आज हम इसको देखेंगे। पिछले वीडियो में मैंने ऐसे ही डिकम्पोजिशन एक वीडियो बनाई थी जो जो मैंने ये बोरियों में पत्तियां भरी हैं इसके बेसिस में थी। दस दिन पहले की वीडियो है मेरी, मैं उसका एक लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे दे दूंगा, आप ये भी वीडियो देख सकते हैं। अभी फ़िलहाल इस बोरी में मैंने जो पानी डाला था वो अभी भी है और ये धीरे धीरे इस पत्तियों को गीला कर रही हैं, नमी ज़्यादा बढ़ रही है और इवापोरेशन और कंडेंसेशन के वजह से वो जो पत्तियां हैं वो धीरे धीरे एक बॉईल हो रही है, ऐसा कंसिडर कर सकते हैं हम। तो चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि इन ड्रम्स में मैंने काफ़ी सारे ड्रम्स में मिट्टी डाली है, पत्तियां डाली हैं और अब एक drum में आपको दिखाना चाहूँगा कि उसका result कैसा है। बाकी ड्रम्स में भी सिमिलर प्रोसेस ही मैंने फॉलो की है, पर एक drum का result मैं दिखाना चाहूँगा। तो चलिए इस drum के बारे में हम देखते हैं कि कैसा है इसका एनवायरनमेंट और इसमें क्या क्या अभी प्रोसेस हुआ है। तो ये मैंने कुछ पत्तियाँ इस पे मल्चिंग के लिए डाली हुई थी। ये मल्चिंग वाली पत्तियाँ हटाकर मैं इसकी मिट्टी और उसके नीचे की जो पत्तियों की लेयर है वो दिखाऊंगा। अब मैं ये जो मल्चिंग वाली पत्तियाँ हैं वो मैं थोड़ी सी रिमूव कर ले रहा हूँ और आप देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फंगस लगी है काफ़ी सारी। मैंने यहाँ पे पानी डाला है और काफ़ी सारे millipedes हैं, काफ़ी सारे earthworm भी हैं नीचे। जैसे जैसे मैं इसको नीचे ये निकालूंगा वैसे वैसे आपको मैं दिखाता रहूँगा। पर आप देख सकते हैं जो मल्चिंग की हुई है नीचे वाली पत्तियां हैं वो अभी काफ़ी नम हो चुकी हैं और इजीली ब्रेक हो रही है। हालांकि ये पत्तियां उतनी इजीली ब्रेक नहीं हो रही। तो आप देख सकते हैं इसका result कि ये जो पत्तियां हैं वो मैं काफ़ी सारी स, मतलब सड़ चुकी है एक तरीके से, पर इसकी बदबू नहीं आती। ये एक इसकी खासियत है, अच्छी बात है। आप अगर ध्यान से देखो तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको millipedes मिल जाएंगे।
अब हम इसमें जो मिट्टी है इसको थोड़ा सा निकाल के इसके नीचे की जो पत्तियां हैं उनका result देखते हैं कि वो किस तरह से अभी गल चुकी है। आप मिट्टी देख सकते हैं अभी भी खुरदुरी है, इतनी चिकनी मिट्टी होने के बावजूद बहुत जल्दी ये निकल रही है। ये एक अच्छी बात होती है किसी भी मिट्टी के लिए कि वो पोरस रहे। और आप देख सकते हैं इतने नीचे जाने के बाद भी मुझे वर्म्स और millipedes मिल रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये earthworm है अभी भी, ये इस मिट्टी का है, मिट्टी से निकला हुआ, मतलब कि नीचे काफ़ी सारे earthworm है अभी भी। और ये काफ़ी अच्छी बात होती है किसी भी मिट्टी के लिए। अगर इसमें मैंने केमिकल डाले होते तो ये सर्वाइव नहीं कर पाते, पर पत्तियों की वजह से ये अभी सर्वाइव कर पा रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकती हैं, ये जो काली काली मिट्टी दिख रही है ये एक्चुअल में पत्तियाँ हैं जो डिकम्पोज हो चुकी हैं और काफ़ी अच्छे से ब्रेक थ्रू हो चुकी है, देख सकते हैं आप। इसको मैंने दोबारा से ऐसे आ, मिक्स करके या बहुत क्रश करके नहीं रखा था, और ये अच्छे से मिट्टी के साथ मिल चुके हैं, मिक्स हो चुके हैं। तो ये रही सबसे बॉटम में जो मैंने डाली थी वो पत्तियाँ, अभी भी थोड़ी बहुत तो बाकी हैं डिकम्पोज होना, बट काफ़ी आप देख सकते हैं किस तरीके से अगर इनको ब्रेक करना चाहूँ तो काफ़ी इजीली ब्रेक हो जाती हैं ये जो पत्तियां हैं।
इसमें देख सकते हैं आप जो मैंने प्लांट पहले लगाया था और उसकी जो रूट्स हैं वो इनको अभी भी घेरे हुए हैं। तो ऐसे ही आप एक पत्तियां डाल सकते हैं। इस तरह का एक drum लें और उस drum में बहुत सारी जो पत्तियां हैं वो डालें। आप पूरा का पूरा कवर कर सकते हैं पत्तियों से, क्योंकि पत्तियों में आप आप डालेंगे तब वहाँ पे काफ़ी सारी एयर होती है, वो नम नहीं होती, इस तरह से काफ़ी हार्ड होती हैं ड्राई होने की वजह से। और जब वो कंप्रेस होने लगती हैं तो इस तरह से बहुत काफ़ी कम एयर उसमें बच जाती है और वो ऐसे पट थप्पियों में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो अगर आपको करना है आप बहुत सारी पत्तियां डालें, उसके ऊपर मिट्टी डालें, पानी डालते रहें पंद्रह बीस दिनों के एक बार, और उसके ऊपर ढक के रखें, या आपके पास कोई पॉलीथीन हो वो ढक उससे ढक के रखें। उस वजह से उसकी जो वेपराइज है जो पानी की होती है वो बाहर नहीं जाएंगी और आपको कम पानी देना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे कुछ लकड़ियाँ भी डाली थी उस वक्त की, वो अब तक तो डिकम्पोज नहीं हुई है, बट होप सो ये फ्यूचर में डिकम्पोज हो जाएंगी। और मैं अब जो मल्चिंग का ऊपर वाला जो मैंने डाले थे पत्तियाँ, वो मैं अब नीचे डालूँगा। तो अब जो मैं मल्चिंग की पत्तियाँ रखी थी ऊपर, ये मैं नीचे डालूँगा ताकि ये भी काफ़ी फास्टली डिकम्पोज हो जाए। मैं इतनी सारी पत्तियाँ डालने के बावजूद ये काफ़ी कंप्रेस हो जाएंगी और इनका जो इतनी अगर लेवल हो तो ये धीरे धीरे करके इतनी सी कंप्रेस हो जाती है। तो इस वजह से आप ये ना सोचिए कि आपने बहुत ज़्यादा पत्तियाँ डाली है और उसके वजह से मिट्टी कम हो रही है। ये अभी तो फूली हुई रहेंगी और मिट्टी ऊपर आज आ, आ रही है तो ऐसे ही रहेंगी, पर इसके बाद धीरे धीरे टाइम के साथ साथ ये जो पत्तियां हैं वो नीचे चली जाएंगी। इसमें पनपने वाले जो भी कीड़े होते हैं वो एक वरदान है इन पत्तियों को, पत्तियों के लिए बोलिए या खाद के लिए बोलिए या मिट्टी के लिए कहिए, कि उनके वजह से इनमें एक इकोसिस्टम बना रहता है।
आप भी इसी तरह से कोई drum में अगर आपके पास मिट्टी हो और आपके पास किसी भी तरह का खाद हो, किचन वेस्ट हो, compose बनाने के लिए आप धीरे धीरे डालते रहिए, धीरे धीरे उसके ऊपर मिट्टी चढ़ाते रहिए। मैंने इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाई है, हालांकि मैं इसके बारे में इस वीडियो में बता देना चाहूँगा कि किस तरह से मैंने इसको यूज़ किया है। ये एक आर ओ की candle है जो कमर्शियल लेवल पे यूज़ होती है। आपके पास छोटे वाले आर ओ की candle होगी तो भी चलेगी। इससे एयरेशन नीचे तक जाता है, क्योंकि ये जो plastic drum है वो आउटर साइड से एयर ट्रांसफ़र नहीं करता, तो इनर साइड से एयर ट्रांसफ़र हो, नीचे की मिट्टी में oxygen हो, एयर पहुँचे अच्छे से, इसके लिए मैं ये candle लगाई है। याद रहे आप इसमें पानी डालना ना भूलें। अगर आप पानी डालते रहेंगे तो ये जल्दी डिकम्पोज हो जाते हैं। हाँ, हालांकि इसको टाइम ज़रूर लगता है, पर पानी डालने की वजह से आपके अगर छः महीने लगते होंगे तो शायद एक महीना कम लगेगा। ऐसा नहीं होगा कि दो महीनों में ही पूरा का पूरा compose रेडी होता है, इसको टाइम तो लगता ही है। तो अगर आपके पास कोई भी ढकने के लिए पॉलीथीन हो या कुछ भी ऐसा जो इसको ढके सनलाइट से, आप इस तरह से रखें ताकि इसमें जो कम जो वर्म्स है वो अच्छे से इसको मतलब घूमते रहे, खेलते रहे उसमें और इनको धूप ना लगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने हर drum में इसी तरह से मिट्टी डाली है, पत्ती डाली हैं और काफ़ी अच्छे से ये डिकम्पोज हो रहे हैं। अगर यहाँ घास भी ग्रो हो रही है तो आप उसे काटे ना, वो नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए एक अच्छा टूल साबित होता है और जो मिट्टी है उसको मॉइस्चराइज भी रखता है। इस drum में भी मैंने काफ़ी सारे मिट्टी पत्तियों की लेयर डाली है और इसमें मैंने एक ग्राफ्टेड मैंगो वेराइटी डाली है, लंगड़ा आम करके। जब भी मैं ऐसे कंटेनर्स में मिट्टी भरता हूँ तो वो पूरी की पूरी यहाँ तक भरता हूँ और वो नीचे नीचे उन पत्तियों की वजह से अंदर धंसती जाती हैं।
हर कंटेनर की यही स्टोरी है। और इस वजह से terrace पे अगर आपके पास ऐसा जगह हो जहां आप इस तरह से ड्रम्स रख पाएँ और terrace पे रख रहे हैं, तो पत्तियां ज़्यादा डालें, मिट्टी कम डालें, और जब वो डिकम्पोज हो जाती हैं तब फिर आप थोड़ी सी मिट्टी बढ़ा सकते हैं। ये मेरे घर में जो मैंने हिबिस्कस थे उसकी जो पत्तियां थी वो संभाल के रखी हैं और इनको ड्राई कर, करने के लिए रखे हैं धूप में। ये जब ड्राई हो जाएंगी तो मैं इनका भी यूज़ करूँगा। मैं कुछ भी चीज़ें जो मेरे घर में किचन वेस्ट होता है या कोई भी organic वेस्ट, वो मैं फेंकता नहीं, क्योंकि मुझे पता है कि वो मुझे मेरे मतलब किस काम में आ सकते हैं फ्यूचर में। मैंने यहाँ पे एलोवेरा के काफ़ी सारे प्लांट्स लगाए हैं। जब जब पप्स निकलते हैं वो मैं डिस्ट्रीब्यूट करते रहता हूँ। और ये काफ़ी हल्के होते हैं, अगर मैं कहीं उठाना चाहूँ तो मिट्टी का वेट काफ़ी ज़्यादा होता है और आप उसमें पानी डालते हैं तो उसकी वजह से उसका वेट और बढ़ जाता है। पर पत्तियां होने की वजह से जो मिट्टी आप इस बड़े कंटेनर्स में जब मिट्टी डालते हैं तो उसके वेट से जो स्लैब है उस पर ज़्यादा लोड नहीं आता। ऐसा नहीं है कि लोड नहीं आएगा, बट उतना नहीं आता अगर आप मिट्टी एक रेशियो प्रोपोर्शन अगर फिफ्टी परसेंट इसमें मिट्टी हो और फिफ्टी परसेंट बस कोई खाद हो। मैंने इसे स्लैब से थोड़ा ऊपर उठा के ही रखा है ताकि अगर मैं पानी डालूँ भी तो वो नमी पकड़े ना रहे नीचे से। और मैं ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें। आपको कोई डाउट हो तो आप बिल्कुल कमेंट करें। इस स्पेसिफिकली जो मैंने compose बनाया है उस बेसिस पे, उस रेफरेंस में मैं आपकी बिल्कुल हेल्प करूँगा। So thank you so much for watching my video.